तो दोस्तो आज हम लोग ऑन्बॉक्सिंग करने वाले हैं प्रोट्रोनिक्स USB केवल का जो की ख्लिप कार्ट पर एबुलेबुल है ओनली 89 रूपीज में और आप लोग प्राइस देखकर यह समझते होंगे कि यह यूजफूल नहीं होगा तो हम लोग कोई ब्राइन्डेड या फिर हाई क्वाल्टी के प्रोडॉक्ट के पिछे भागते हैं जिसका प्राइस हाई हो लेकिन यह 89 में यकीन मानिए यह बहुत ही बेटर परफॉर्मेंस है इसका स्पीड जो है ट्रांस्परिंग स्पीड 480 Mbps है तो आप लोग एक बार इसको बाइक करके जरूर देखे हैं और इसका बिल्ट क्वाल्टी भी काफी बेटर है तो इसका उन्बॉक्सिंग करेंगे हम लोग और छोड़ा सा रिवीव भी जानेंगे तो चलिए सुरू करते हैं देखते हैं पोटरनिक्स कंपनी का जो USB केवल है कैसा है उसका बिल्ट काट से ओनली 89 डूपीज में बाइक किया था तो इसका उन्बॉक्सिंग करते हैं और देखते हैं पोटरनिक्स कंपनी का USB केवल जो है कैसा है आपको और इस बॉक्स में क्या-क्या मिलता है आप लोगो वह भी दिखाऊंगा तो इसको उन्बॉक्सिंग करते हैं हम लोग इस बॉक्स में एक बिल मिल जाता है और कुछ भी नहीं इस बॉक्स के अंदर इसको साइड रखते हैं और यह रहा बिल कुछ नहीं मिल पाता है 89 आप लोग समझी सकते हो क्या मिलेगा और क्या नहीं तो यह रहा प्रट्रोनिक्स कंपनी का USB केवल जो कि बताया जाता है यहां पर देख भी सकते हो बुलेट फोर सपीड और इसका प्राइसिंग यहां पर आपको देखने के लिए मिल जाएगा 299 का प्राइसिंग इस बॉक्स में वन माइक्रो यूएसबी केवल ब्लैक कलर का मिल जाएगा पहले ही मेंशन किया गया और 6 मंत का कंपनी की तरफ से वराइंटी आपको प्रोभाइट किया जाएगा यहां पर देख सकते हैं वराइंटी टैग लगा हुआ है तो कंपनी के तरफ से 6 मंत का वराइंटी जो इस प्रोभाइट किया जाएगा और इस केवल का हम लोग फिनिसिंग की बात करें तो यहां पर दिया हुआ है लेदर फिनिसिंग है तो सबसे पले अब निकाल कर देखते है 89 में कैसा विल्ड क्वालिटी मिल जाता है और चाल्जिंग स्पीड किया है एक लिए एक और बाइक यह था इसी का तो मैंने इसको यूज किया तो उसका परफॉर्मन्स जो है स्पीड जो है काफी अच्छा है इसलिए मैं दुबारा एक और लिया अपने फ्रेंड के लि तो साइट रखते हैं और यह रहा अफ्रा इस भी केवल प्रट्रोनिक्स कंपनी का यह बिल्ड क्वाल्टी की जो बात करें हम लो जिस तरहिके से बोला गया था वहीं सेम बिल्ड क्वाल्टी काफी ही अच्छा है इसका और वायर जो है बिल्कुल ही सॉफ्ट है वायर जो ह तो कहीं बॉक्स पर नहीं किया गया है कि कितना मीटर है आपको लेकिन यह एप्रॉक्स हमको जहां तक लगता है 1.5 मीटर का है यह वायर और मेरे पास अल्रेड एक मतलब कंपनी का भी है ओपो का अगर दोनों में हम लोग कंपेर करें यह ओपो का है और यह पोट्रोनिक्स जो अब यह भी जिसका अन्बॉक्सिंग किये यह दोनों करें तो यह दोनों का क्वाल्टी में ज्यादा कुछ फर्क देखने को नहीं मिला अब 89 में चाहते क्या हो 89 में तो इसके अनुसार आपको बहुत ही अच्छा क्वाल्टी का मिल जाता है बिल्ड क्वाल्टी भी अन्लाइन इसको देख आताब 480 Mbps का स्पीड है इस चार्जिंग का तो यह फास चार्जिंग भी सपोर्ट करेगा तो एक बार 89 में यूच करके देख सकते हो बाहर मार्केट में भी जाओगे तो 100 में तो मिली जाएगा कोई ने कोई वायर एक बार 89 में इसको भी ट्राइ है बिल्कुल ही आप लोग एक यूदि दोस्तो यह था वीडियो पुच्ट तो कैसा लगा वीडियो आई होपी यह वीडियो पसंद आया होगा सो घाइज अगर कोई को में तो जरूर कमेंट बॉक्स में डालिए मैं 100 प्रसंच उसका रिपलाई दोंगा तो दोस्तो मिलते ह नेक्स्ट वीडियो में तब तक लिए बाबाई टेक केर है वे नाइच दे